राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आज मैं आपको वैशाख मास के महात्म्य का तेईसवां अध्याय सुनाने जा रही हूँ। मनुष्य को समय का ध्यान रखना चाहिए। वक्त के अनुसार जो चलता है वही मुनि कहलाता है। जो वक्त के अनुसार नहीं चलता है उसे बहुत दुख उठाने पड़ते हैं। मनुष्य को वक्त को देखकर बदल जाना चाहिए। जो अपने आप को वक्त के अनुसार नहीं बदलते हैं उन्हें बहुत दुख उठाना पड़ता है। इसलिए मनुष्य को समय अनुसार अपने आप को बदल लेना चाहिए। जो समय के अनुसार अपने आप को बदल लेता है समय भी उसकी इज्जत करता है। समय बड़ा बलवान है। पहले कहा जाता था कि मनुष्य को उनके अच्छे और बुरे कर्मों का फल मरने के बाद मिलता है, लेकिन मरने के बाद किसने देखा? मनुष्य को अपने कर्मों का फल इसी जीवन में मिल जाता है। अच्छे कर्म करते हैं तो उनका जीवन सफलतापूर्वक और सुखी व्यतीत होता है, लेकिन अगर बुरे कर्म किए हैं तो मनुष्य को मरने से पहले उनके बुरे कर्मों का फल यहीं भोगने को मिल जाता है। लेकिन कर्म किसने कैसे किए हैं यह कोई नहीं कह सकता। यह उसी मनुष्य को याद रहता है कि मैंने कैसे कर्म किए हैं। तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम अच्छे कर्म करें जिससे कि हमारा जीवन सफलतापूर्वक और सुखी व्यतीत हो और मरने से पहले भी कोई दुख न झेलना पड़े। इसलिए अगर वैशाख मास का व्रत न हो सके तो हमें वैशाख मास के पवित्र महात्म्य को सुनकर भी हमें अपने पाप को धोने का मौका मिल जाता है। इसी अच्छी प्रेरणा से आइए अब हम वैशाख मास का तेईसवां अध्याय सुनते हैं। व्याध कहने लगा कि हे महात्मन, भगवान विष्णु कैसे हैं, उनको कैसे जाना जा सकता है और वैशाख धर्म क्या है? ऐसा कौन सा धर्म करें जिससे कि भगवान प्रसन्न हो जाते हैं? व्याध के इस प्रकार पूछने पर मुनि कहने लगे कि सर्वशक्तिमान, निर्गुण, निश्चेष्ट, विश्व सच्चिदानंद स्वरूप, मधुसूदन और संपूर्ण चराचर के स्वामी भगवान विष्णु हैं। अब मैं उनके लक्षण बताता हूँ, जिससे उत्पत्ति, स्थिति, संहार, आवृत्ति, नियम, प्रकाश, बंध और मोक्ष होते हैं। पंडित लोग उसी ब्रह्मा को विष्णु कहते हैं। ब्रह्मादिक देवता सब उन्हीं के ऊपर आश्रित हैं। इतनी कथा सुनकर व्याध कहने लगा कि हे ऋषि, प्राण सर्वश्रेष्ठ क्यों माने गए हैं? यह बात मेरी समझ में नहीं आई। तब शंख मुनि कहने लगे कि हे व्याध, मैं इसकी एक कथा सुनाता हूँ, तुम ध्यान से सुनो। प्राचीन समय में नारायण भगवान कमल योनि में ब्रह्मादिक देवताओं की रचना करके कहने लगे कि मैं ब्रह्मा को तुम्हारा राजा बनाऊंगा और जो कोई तुम में सर्वश्रेष्ठ हो उसी को तुम युवराज बनाओ। जब देवताओं ने यह बात सुनी तो आपस में युवराज बनने के लिए सब विवाद करने लगे और जब कुछ निर्णय न हो सका तो फिर से वे भगवान को जाकर कहने लगे कि हे भगवान, हमको तो कोई भी सर्वश्रेष्ठ दिखाई नहीं देता, इसका तो आप ही निर्णय करिए। भगवान ने हंसकर कहा कि मेरे विराट रूप में से जिसके निकलने से शरीर गिर पड़े और फिर प्रवेश करने से शरीर खड़ा हो जाए, वही सर्वश्रेष्ठ होगा। तब जयंत भगवान के पैरों से निकल गया तो वह शरीर से पंगु तो हो गया, परंतु गिरा नहीं। इसी तरह गुप्त इंद्रिय से दक्ष के निकल जाने से शंट कहा गया, हाथों में से इंद्र के निकल जाने से हस्तहीन कहा गया, नेत्रों में से सूर्य के निकल जाने से बहरा, जिह्वा से वरुण निकल जाने से अरसक्ष और मन को चैतन्य करने वाले रुद्र के निकल जाने से तो वे जड़ कहाने लगे, परंतु देह गिरी नहीं, वरन पूर्ववत सब कार्य होते रहे। मगर फिर प्राणों के निकलते ही देह गिर गई और उनको भूत कहने लगे। तब सब देवता आपस में विस्मय करने लगे कि हम में से जो इस देह को उठाने में समर्थ होगा वही सर्वश्रेष्ठ युवराज होगा। सबसे प्रथम जयंत ने पैरों में प्रवेश किया तो पंगुपन तो हट गया, परंतु शरीर उठा नहीं। दक्ष गुह इंद्रियों द्वारा प्रविष्ट हुआ, इंद्र हाथों द्वारा, सूर्य नेत्रों द्वारा, अग्नि वाणी द्वारा, रुद्र मन के द्वारा प्रविष्ट होने पर भी देह उठी नहीं। सबसे अंतिम प्राणों के प्रविष्ट होते ही शरीर उठकर खड़ा हो गया। इसी कारण प्राण सर्वश्रेष्ठ और युवराज बनाया गया। तब प्राण के सम्मान के लिए सब सामवेद का गान करने लगे। इसीलिए स्थावर और जंगमात्मक के लिए यह सृष्टि प्राणात्मक है। प्राण ही जगत प्रिय है, प्राण बिना जगत कुछ भी नहीं। इस प्रकार आज मैंने आपको वैशाख मास के महात्म्य का तेईसवां अध्याय सुनाया। आशा करती हूँ आपको ये जरूर पसंद आएगा। आगे के अध्याय के लिए आप मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।